चचा जी इस्तीफा दिहले मचल घमासान बा। चचा जी इस्तीफा दिहले मचल घमासान बा। गठबंधन के गांठ खुलत बा ऐसन ऐलान बा। का बा BIHAR में का बा? अरे भीख नाही हक सरकार मांगिला, भीख नाही हक सरकार मांगिला, बेरोजगार बानी साहेब रोजगार मांगिला।
TIMES NOW Navbharat में आपका स्वागत है और आज हमारे साथ हैं neha singh rathore. तो चलिए पूछ लेते हैं BIHAR में का बा।
बिहार में अभी वर्तमान में जो हालात हैं, जो सिचुएशन है, उस पर मैंने एक गाना लिखा है। मैं गाने के माध्यम से ही मैं आपको बताती हूँ कि BIHAR में का बा। अरे चचा जी इस्तीफा दिहले मचल घमासान बा। चचा जी इस्तीफा दिहले मचल घमासान बा। गठबंधन के गांठ खुलत बा ऐसन ऐलान बा। का बा BIHAR में का बा? जनता के मुद्दा से नाही केहू परेशान बा। जनता के मुद्दा से नाही केहू परेशान बा। आपन कुर्सी रहे सुरक्षित एही पे सबके ध्यान बा। का बा BIHAR में का बा? अरे चचा भतीजा एक्के हुई है पटीदारी के बात बा। चचा भतीजा एक्के हुई है पटीदारी के बात बा। हाथ के पंजा धीरे से बोले हमहू तोहरे साथ बा। का बा BIHAर में का बा? वामी काका के साथ मिलल बा दुल्हा अब तैयार बा। वामी काका के साथ मिलल बा दुल्हा अब तैयार बा। बनल भतीजवा सहबल्ला मौरी ओकरो कपार बा। का बा BIHAR में का बा? अरे चचा भतीजा राजी, भाड़ में जाए फूफा जी।
बहुत बहुत सुंदर, आपने बहुत अच्छा लिखा है।
शुक्रिया।
अब चाचा भतीजा की इतनी बात ही हो गई है तो आप बता दीजिए हमारी ऑडियंस को कि कितना चलेगा आखिर ये चाचा भतीजा का जो कॉम्बिनेशन है वो कितना अब बिहार को आगे लेके जाएगा।
देखिए, इन नेताओं का कोई भरोसा नहीं है। सबसे पहले तो ये दोनों ही एक दूसरे को गालियां दे रहे थे, ठीक है, एक दूसरे के विरोध में चुनाव लड़े, वोट बटोरे, और इसके बाद ये दोनों एक हैं। तो पता नहीं, मैं तो कुछ नहीं कह सकती कि कब ये लोग, क्योंकि nitish kumar जी वैसे भी पलटू राम कहे जाते हैं। खैर वही पलटू राम नहीं है, हर नेताओं का वही हाल है, है ना। और पॉलिटिक्स में तो कभी इधर कभी उधर, कभी इनसे गठबंधन जोड़ना कभी तोड़ना। कल तक ये लोग जो एक दूसरे को मतलब वो नहीं पानी पी पी के गरिया रहे थे, आज वो दोनों एक साथ हैं। तो मैं कुछ नहीं कह सकती कि ये चचा भतीजा का रिश्ता जो है वो कितने दिन तक चलेगा या नहीं चलेगा। देखते हैं क्या होता है। <laughs>
आखिर बिहार में राजनीति में कोई भी हो, कैसा भी हो, जनता किसी को भी वोट डाले, नीतीश जी ने तो सोच रखा है कि सीएम तो वही रहेंगे, कुर्सी उनके नाम रहेगी। तो आप क्या कहना चाहती हैं कि जनता आखिर कितनी बिहार की जो है वो मासूम बनी हुई है कि चलिए जो भी होता रहे नीतीश जी कर लेंगे? क्या उम्मीद है कि नीतीश जी कुछ कर पाएंगे या अब टाइम आ गया है कि नीतीश जी को अपनी कुर्सी जो है जो इतनी प्यारी है वो छोड़ देनी चाहिए?
पता नहीं, कुर्सी तो सच में सबको ही प्यारी होती है, इनको भी प्यारी है, कुर्सी छोड़ नहीं पा रहे हैं। खैर बात वो नहीं है, बात ये है ना कि क्या बोलते हैं, नीतीश जी हों चाहे तेजस्वी जी हों, जनता को मतलब सिर्फ मुद्दों से होना चाहिए, उनकी नीतियों से होना चाहिए। चाहे नीतीश जी सीएम बने, चाहे तेजस्वी जी सीएम बने, चाहे कोई भी गवर्नमेंट आए जाए, जनता को मुद्दों से मतलब होना चाहिए कि किन के राज में बेरोजगारी पे काम हो रहा है, किन के राज में स्वास्थ्य पे काम हो रहा है, शिक्षा पे काम हो रहा है, तो जनता को इससे मतलब होना चाहिए, सीएम कोई भी हो।
आपने बात की मुद्दों की, और मुद्दों में तो आपसे I think अच्छा कोई हो नहीं सकता उठाने में। आप हर बात पे मुद्दे उठा चुकी हैं, आप गाने बनाती हैं उस चीज़ों पे, बेरोज़गारी हो, महंगाई हो, और अभी अग्निपथ पर भी आपने गाना बनाया। तो आप क्या कहना चाहती हैं, ये मुद्दे कितने ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं लोगों के लिए? क्या इन मुद्दों से ध्यान भटकाना चाहते हैं लीडर्स?
हाँ, मैं आपको बता दूं, मैं ना खुद को लोक गायिका बोलती हूँ, तो मेरे लिए ना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है लोक की बात करना, है ना। कई बार मुझे लोग कह देते हैं कि ये तो आरजेडी की एजेंट है, ये तो जदयू की एजेंट है, मतलब BIHAR में का बा, ये तो सीज़न 2 है जो अभी के हालात पे मैंने लिखा है। लेकिन उससे पहले मैंने जब गाया था, जब इलेक्शन हो रहा था, विधानसभा चुनाव जब हो रहा था, तो उस टाइम पे भी बहुत सारे लोगों ने मुझे ऐसे ट्रोल किया। तो मैंने उनको बताया कि यार चुनाव के टाइम पे ना बहुत ज़रूरी है मुद्दों की बात रखना, क्योंकि वैसे भी आज सरकार बन जाती है जब लोगों की, मतलब सरकार तो क्या बोलते हैं, वैसे भी वो लोग नहीं सुनते हैं, ठीक है, लेकिन जब चुनाव का टाइम होता है तो ठीक ठाक जनता का दबाव होता है, तो बिल्कुल मुद्दों की तो बात होनी ही चाहिए। तो मैं ना ये बता रही हूँ कि मैं खुद को लोक गायिका कहती हूँ ना। लोक गायिका का मतलब ये होता है कि जो लोक के हित की बात करे, लोक का पक्ष रखे, ठीक है। तो अब क्योंकि भगवान ने मेरे अंदर ये चीज़ कला दिया हुआ है कि मैं लिख लेती हूँ, तो मुझे लगता है कि मुझे अपनी गायकी के माध्यम से, मुझे अपनी लेखनी के माध्यम से जनता के मुद्दे उठाना चाहिए। तो जनता के मुद्दे तो बहुत मैटर करते हैं, हम लोकतंत्र में जीते हैं।
आपने महंगाई और बेरोज़गारी और अग्निपथ के ऊपर जो गाना लिखा है, इनमें से कुछ अगर आप हमारे ऑडियंस को सुनाना चाहेंगी तो।
हाँ, मैं सारे गीत सुनाऊंगी, लेकिन सबसे पहले ना मैं आपको बेरोजगारी पे एक गीत सुनाती हूँ, और मैं उसको बेरोजगारी वाली गारी बोलती हूँ। मैं आपको सुनाती हूँ। अरे भीख नाही हक सरकार मांगिला, भीख नाही हक सरकार मांगिला, बेरोजगार बानी साहेब रोजगार मांगिला, बेरोजगार बानी साहेब रोजगार मांगिला। अरे 2 करोड़ नौकरी देवे के रहे वादा, कहत रहल कि रोजगार मिली ज्यादा, नून तेल पैसा ना उधार मांगिला, नून तेल पैसा ना उधार मांगिला, बेरोजगार बानी साहेब रोजगार मांगिला, बेरोजगार बानी साहेब रोजगार मांगिला। और देश के इकोनॉमी के बैठ गइल भट्ठा, आँख खोल देख मलिकार हउए झूठा, खेत बारी जमीन ना बधार मांगिला, खेत बारी जमीन ना बधार मांगिला, बेरोजगार बानी साहेब रोजगार मांगिला।
आप बेबाक होकर इन मुद्दों को उठाती हैं, आप बिल्कुल अपने गीतों से लोगों का दर्द एक तरह से बयां कर देती हैं बहुत आसानी से। आपने इन चीज़ों को लेकर काफ़ी कटाक्ष भी झेला होगा लोगों से, लोगों ने काफ़ी आपको इधर उधर का एजेंट बोला होगा। आप हर बात पॉलिटिक्स पे एक गाना बनाती हैं, आप उनको बताती हैं कि ये मुद्दे हैं, ये सरकार भी अच्छा नहीं कर रही है। आप उस कटाक्ष को किस तरह से झेलती हैं, क्या आपको फेस करना पड़ता है इन सब?
नहीं, ट्रोलिंग तो बहुत ही गजब लेवल की होती है। मुझे पता है आप लोगों के साथ भी बिल्कुल होता होगा, लेकिन एक टाइम था जब मैं ना ट्रोल से घबरा जाती थी। मैं कभी-कभी रोने भी लग जाती थी क्योंकि लोग मेरे बारे में इतनी गंदी गालियाँ क्यों लिख रहे हैं, आखिर मैं कर क्या रही हूँ, कुछ भद्दा काम गंदा काम तो कर नहीं रही हूँ, मैं जनता के मुद्दे की बात कर रही हूँ, मैं बेरोजगारी महंगाई की बात कर रही हूँ जिसके बारे में कोई नहीं बात करना चाह रहा है, मैं उसकी बात कर रही हूँ, तो काम तो यार मैं ठीक कर रही हूँ, फिर ये मुझे गंदी गंदी गालियाँ क्यों पड़ रही हैं ना। तो फिर मुझे क्योंकि मैं तब सोशल मीडिया पे नहीं थी ना, तो मेरे को बहुत समझ में नहीं आता था कि चीज़ें यहाँ कैसे काम कर रही हैं। लेकिन अब जो है बहुत क्या बोलते हैं, मैं इन सारी चीज़ों के साथ सामान्य हो चुकी हूँ कि कोई मुझे गाली दे रहा है तो भाई तू देता रहे, ठीक है, अब मुझे फ़र्क नहीं पड़ रहा है। तुम लोगों ने थेथर बना दिया है लोगों को कि अब तुम्हारी गाली से तुम्हारी ट्रोल से कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है। हमें जो करना है लगातार हम कर रहे हैं और लगातार हम करते रहेंगे। आपको ट्रोल करना है, गंदी गालियाँ देना है, आप दीजिए, आप अपना काम कीजिए, हम अपना काम करेंगे।
महंगाई को लेकर बहुत बड़ा मुद्दा बना है, बेरोज़गारी को लेकर मुद्दा बना है, इन चीज़ों को लेकर जब आप आवाज़ उठाती हैं, ऐसे बहुत कम लोग हैं जो इन चीज़ों पे, इवन यहाँ तक कि विपक्ष भी अब जो एक ग्रैंड अलायंस बनाता जा रहा है, महागठबंधन हो रहा है, अखिलेश जी का भी इस पर बयान है कि जो मोदी के खिलाफ वेव है वो अब बड़ी होती जा रही है। तो आपको क्या लगता है कि विपक्ष घेर पाएगा सेंटर को, सरकार को, मोदी जी को घेर पाएगा विपक्ष?
मुझे नहीं पता कि घेर पाएगा या नहीं घेर पाएगा, और मुझसे मतलब भी नहीं है पक्ष विपक्ष से। मैं बहुत ही निष्पक्ष अपना बात रखती हूँ, तो मुझे नहीं पता कि क्या होगा, बीजेपी आएगी जाएगी, केंद्र में किसकी सरकार रहेगी नहीं रहेगी, क्योंकि मैं किसी भी पार्टी की मेंबर नहीं हूँ, नहीं प्रवक्ता के रूप में यहाँ बैठी हुई हूँ, तो मुझे कुछ भी टीका टिप्पणी करना थोड़ा मतलब ठीक बात नहीं है। तो पता नहीं क्या होगा, वो मुझे नहीं पता, वो तो जनता खुद डिसाइड करेगी। ये नेता लोग तो ऐसे ही चिल्लाते रहते हैं कि मैं जीतूंगा मैं जीतूंगा, तुम हारोगे, ये वो, एक दूसरे को गाली गलौज, और फाइनल डिसीजन जनता दे देती है कि लो भैया तुम्हारे हाथ में आएगा लड्डू, तुम्हारे हाथ में आएगा कुछ नहीं। <laughs> तो वो जनता तय करती है।
जब आप ये सब गाने लिखती हैं तो इतनी सारी रिसर्च होती है, इतना उसके पीछे काम होता है, आप अकेली खुद लिखती हैं या फिर एक आपके पास टीम है जो ये सारे मुद्दों को संजोगती है और फिर आपको एक गाना देती है कि लीजिए नेहा जी गाइए?
नहीं, मेरे पास कोई टीम नहीं है और मैं मेरे गाने खुद लिखती हूँ और खुद ही गाती हूँ।
फिर भी हम देखते हैं कि एक तबले की आवाज़ होती है।
हाँ, तबले की जो आवाज़ आती है, तबला बजाने वाले हमारे एक भाई साहब हैं, मैं उनको बुलाती हूँ। जब मैं वहाँ पे थी, गांव में थी, तो गांव के तबला वादक को बुलाती थी और वो तो ढोल बजाते थे। अभी मैं यहाँ दिल्ली में हूँ तो तबले वाले को तो मैं बुलाती हूँ। हाँ।
आपने कैसे सोचा कि अब आप एक लोकगीत में, जहाँ पर जो कि इतना नहीं फुलफिल करता है सक्सेस एज अ करियर, फिर भी आपने लोकगीत को चुना कि आप एक फोक सिंगर बन के अपना करियर चूज़ करना चाहेंगी, तो आप क्या सोचती हैं, आपका करियर चॉइस जो है वो सही रहा या फिर अब आप सोचेंगे कि आपको कुछ और करना है?
मैं आपको बता रही हूँ, आपने कहा कि आपने क्या सोच करके, क्योंकि यहाँ पे जो है बहुत कम स्कोप भी है। मैं बताऊँ आपको, मुझे नहीं पता कि जब मैंने शुरुआत किया था तो मुझे ये नहीं पता था कि मैं इस पे अपना करियर बनाऊंगी या नहीं बनाऊंगी, और मुझे बहुत मतलब भी नहीं था इस चीज़ से कि मैं कितना सफल होंगी और नहीं सफल होंगी। मेरा बस एक ही मतलब था कि वर्तमान में BIHAR में, यूपी में जो भोजपुरी की दुर्दशा है, मतलब भोजपुरी की जो कंडीशन है ना, वो बहुत ही ख़राब है। क्योंकि भोजपुरी में जो गाने अब जो बन रहे हैं वो ऐसे गाने बन रहे हैं कि आप ना अपनी फैमिली के साथ बैठ कर के नहीं सुन सकते हैं, है ना। मतलब गाने के बोल तो हैं ही गंदे, पिक्चराइजेशन भी उतनी ही गंदी है, है ना। तो मैंने ये सोचा कि यार अपनी भोजपुरी तो वैसे ही मतलब गर्त में जा रही है दिन पर दिन, दिन पर दिन, और जब मुझे भोजपुरी आती है तो मैं क्यों ना अपनी भोजपुरी के लिए काम करूं। तो आपको पता है मेरे भी कई ऐसे दोस्त हैं, तो उन्होंने कहा क्या यार भोजपुरी में गा रही हो, तुमको कौन ही सुनेगा, दूसरी चीज़ भोजपुरी में गा रही हो, तुमको हिंदी आती तुम हिंदी में गाओ। तो मैंने कहा कि नहीं, मैं काम करूंगी तो भोजपुरी के लिए काम करूंगी, क्योंकि हम अभी भोजपुरी हमारी सबसे ज़्यादा गंदी है, है ना। तो मुझे भोजपुरी के लिए काम करना है, तो ऐसे मैंने सोचा।
केंद्रीय सरकार भी भाषाओं को लेकर, खासकर क्षेत्रीय भाषाओं को लेकर काफ़ी सपोर्ट में है, उन्हें भी, वो भी चाहती हैं बढ़ावा मिले। इसी के चलते आप भी अपना एक भोजपुरी बचाओ आंदोलन कर रही हैं, इसके बारे में हमारे ऑडियंस को कुछ बताइए।
जी, मेरा एक आंदोलन है भोजपुरी बचाओ आंदोलन। इसके तहत हम भोजपुरी को जो है समृद्ध बनाना चाहते हैं। समृद्ध कैसे बनाएंगे? क्योंकि आज की जो भोजपुरी के गीत लिखे जा रहे हैं और गाए जा रहे हैं, इससे तो समृद्ध नहीं हो रही है, लहंगवा और चोलिया टाइप के गीत से। तो मैं ना भोजपुरी में नए नए गीतों का सृजन कर रही हूँ जितना मेरे से हो सकता है। ऐसे गीत जो क्या बोलते हैं, परिवार के साथ बैठ कर के सुना जा सके, ऐसे गीत जो राजनीति में अपना एक क्या बोलते हैं प्रभाव बनाए रखता है। और दूसरी चीज़, मैं भोजपुरी लोकगीतों के संरक्षण पे काम कर रही हूँ। संरक्षण पे मैं ऐसे काम कर रही हूँ कि आज से 30-40 साल पहले जो हमारे मम्मी लोग गीत गाते थे, वो गीत अब हमारे जनरेशन की जो लड़कियां हैं ना, उनको लगता है कि भोजपुरी ना बहुत, भोजपुरी में गाना ना बहुत ही गवार टाइप माना जाता है, बहुत ही वैसे हम पिछड़े हैं कि हम गाएंगे, लेकिन मैं उस पर काम कर रही हूँ। मैं वो नहीं होता है चाचियों के पास जाना, नानियों के पास जाना, दादी के पास ऐसे बैठ करके मैं गीत लिखती हूँ, डायरी में नोट करती हूँ और फिर मैं उन गीतों को रिकॉर्ड करती हूँ और गाती हूँ, है ना। तो ये एक मेरा मुहिम है भोजपुरी बचाओ आंदोलन। दूसरी चीज़ इसमें एक चीज़ और जो ऐड है, मैं जनता को अपील करती हूँ भोजपुरी बचाओ आंदोलन के माध्यम से कि जो भी गंदे गायक आप लोगों को सोशल मीडिया पे कहीं भी जो गंदे गाने गाते हैं उनको आप डिमोरलाइज़ करिए और उनके कमेंट बॉक्स में जाकर कैसे धिक्कार है, लानत है, मतलब उनको डिमोरलाइज़ करने की कोशिश करिए। क्योंकि मुझे लगता है कि अभी अभी के ज़माने में सोशल मीडिया ही एक बहुत बड़ा हथियार हो गया ना। लोग यहीं पे गाना गा करके हिट हो जाते हैं या फिर कुछ भी जो उनके अंदर टैलेंट है तो यहीं से हिट होते हैं, यहीं से फ्लॉप होते हैं ना। तो मैं ना अपनी ऑडियंस को क्या, मैं भोजपुरी जितने लोग भोजपुरी समझते हैं, बोलते हैं, मैं उन सारे लोगों से ये कहती हूँ और अभी भी कह रही हूँ आपके चैनल के माध्यम से भी कि आप हमारे मुहिम से जुड़िए और कहीं भी आप लोगों को गंदे गीत गाने वाले और सुनने वाले लोग मिले तो आप उन्हें डिमोरलाइज़ करिए, तभी जा कर के हमारा ये मुहिम सफल हो पाएगा। अदरवाइज़ तो भोजपुरी में गंदे गीत गाने वाले गाते रहेंगे और आप उन्हीं गानों पर ठुमके लगाते रहेंगे, तो इस तरह से तो बच चुका हमारा भोजपुरी। हम आपके चैनल के माध्यम से जितने सारे लोग भोजपुरी समझते हैं, बोलते हैं, मैं आप सबसे ये रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप लोग हमारे मुहिम से जुड़ें और ऐसे गंदे गायकों को बहिष्कार करें। साफ़ सुथरी छवि पूरे देश में बनाने की ज़रूरत है अपने भोजपुरी की।